Welcome back to Official Akhtar Raheman Sir YouTube channel. एक नए वीडियो में आपका फिर से बहुत बहुत वेलकम है। पवित्र पोर्टल पर जो है जिला परिषद की करीब करीब बाईस हज़ार से ज़्यादा वैकेंसी जो है वो अपलोड कर दी गई है और इसी के साथ साथ अब खासगी अनुदानित संस्था प्राथमिक, माध्यमिक और उच्च माध्यमिक की जो जाहिरात अपलोड करने का काम जो है वो चल रहा है। I think twenty ninth of January तक इनको वक्त दिया गया है। अब यहाँ पर हम आपको बताएंगे कि जो प्रा-, प्राधान्य क्रम आपको देना है, जो चॉइसेस आपको देनी है, वो किस तरीके से आपने देनी है। इस वीडियो के ज़रिए से हम आपको बताएंगे। किसी व्यूवर्स ने जो एक बड़ा अच्छा तरीके से हमको एक फॉर्मेट बनाकर भेजा है कि आगे का सिस्टम किस तरीके से रहने वाला है, तो इस वीडियो में हम उसके बारे में डिटेल में चर्चा करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल नोटिफिकेशन को ऑन कीजिए ताकि आपको आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन जो है वो आसानी से मिल जाए। और अगर आप हमसे जुड़ना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में जाकर आपको हमारे टेलीग्राम और WhatsApp group को ज्वाइन कर लेना है, जहां से आपको तमाम शासन निर्णय और परिपत्रक जो है वो वक्त वक्त पर देखने के लिए मिलेगा। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कीजिए। सबसे पहले आप यहां पर देख सकते हैं कि पवित्र पोर्टल जाहिरात, अब जाहिरात हो जाने की बात की बात हम यहाँ पर करते हैं तो कुछ इस तरीके से आगे की प्रोसेस आपको करनी होगी। पहला पॉइंट जो है यहाँ पर इंपॉर्टेंट हो जाता है वो आपकी कैटेगरी को लेकर, <clears throat> ठीक है। यहाँ पर स-, साफ साफ बताया जा रहा है कि आपल्या शैक्षणिक पात्रतेनुसार आपल्या कास्टनुसार जाहिराती आपल्याला लॉगिनला दिसतील। तो देखिए आपकी जो कैटेगरी है, आपकी जो कास्ट है, उसके हिसाब से जो जाहिरात आपको लॉगिन में जो है वो नज़र आएंगी। सबसे पहली बात ये यहाँ पर हो जाती है, क्योंकि ये काफ़ी अहम होता है। तमाम स्टूडेंट्स जो है वो डिफरेंट डिफरेंट कास्ट से जो है संबंध रखते हैं और उसके हिसाब से जो है उनको उनकी कास्ट की वैकेंसी कितनी है वो पोर्टल पर जो है साफ साफ नज़र आएंगी। उसके बाद हम सेकंड चीज़ यहाँ पर ये देखते हैं कि जर अपन D Ed plus T E T one C TET one pass असाल तर आपण एक ते पाच वर्गाला पात्र आहोत। तो एक बात आप यहाँ पर समझ लेंगे कि अगर आप डी एड हो और आप पेपर वन टी ई टी या सी टेट का जो भी पास हो तो आप पहली से पाँचवीं के लिए एलिजिबल हो। उसके बाद आप देखेंगे यहाँ पर जर आपण D Ed plus two C TET paper two pass असाल तर आपण सहा ते आठ वर्गाला पात्र आहेत। और यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर आप डी एड है, पेपर टू है आपका सी टेट और टेट, तो आप छः से आठ के लिए पात्र है। उसके बाद यहाँ पर देखेंगे आप, जर आपण D Ed plus T E T one two C TET one two pass असाल तर आपण एक ते आठला पात्र आहे। तो देखिए ये बात काफ़ी अहम हो जाती है यहाँ पर। अगर आपका डी एड भी है और अगर आप टी ई टी का पेपर एक पेपर दो दोनों पास है, या सी टेट का पेपर एक पेपर दोनों पास है, या तो फिर टी ई टी का पेपर और सी टेट का पेपर दो दो पास है, तो आप जो है पहली से आठवीं के लिए यहाँ पर पात्र हो जाएंगे। तो इसका मतलब ये होता है कि आपके लिए चांसेस ज़्यादा हो जाएंगे। जितने अगर आपका एजुकेशन ज़्यादा है, जितना आपका क्वालिफिकेशन ज़्यादा है, तो उतने आपके चांस, चांसेस जो है वो बढ़ जाएंगे, क्योंकि आप एक से पाँच के लिए ना, ना होते हुए आप एक से आठ के लिए जो है एलिजिबल हो जाएंगे। उसके बाद देखेंगे आप, जर आपण डी एड असाल आणि कोणतीही T A T C TET pass नसेल तर आपण कोणत्याही जाहिरातीला पात्र नाही। तो, तो देखिए यहाँ पर तो मतलब ही नहीं बनता। अगर आप टी ए टी अगर आपका पास ही नहीं है या, या सी टेट आप पास नहीं है, भले आप डी एड हो, तो आप किसी भी जाहिरात के लिए आप एलिजिबल नहीं रहोगे। शायद बी एड हो तो फिर आप आठवीं से बारहवीं के लिए हो सकते हैं, लेकिन डी एड वालों को कोई चांस यहाँ पर नहीं है। उसके बाद देखेंगे आप, जर आपण बी एड असाल आणि टी ए टी दोन सी टेट दोन पास असाल तर सहा ते आठला पात्र आहेत। अगर आपका बी एड है और अगर आप टी ए टी का या सी टेट का पेपर टू पास है तो आप छवीं से आठवीं के लिए यहाँ पर एलिजिबल पाए जाएंगे। उसके बाद देखिए, जर आपण फक्त बी एड असाल तर आपण आठवी ते बारावी, बारा, बारावी वर्गाला पात्र आहे। तो अगर आपका सिर्फ बी एड है या मास्टर डिग्री भी आपके साथ इसमें जुड़ी है तो आप जो है आठवीं से बारहवीं के लिए एलिजिबल है। अगर आपका टी ए टी, क्योंकि आपको पता है कि टी ए टी या सी टेट जो पास होना है वो पहली से आठवीं के लिए आपको और आपको एलिजिबल होना है, तो आपको टी ए टी या सी टेट जो है वो कंपलसरी है। लेकिन आठवीं से बारहवीं, सॉरी नौवीं होना चाहिए यहाँ पर, नौवीं से बारहवीं तक जो है ऐसा नहीं होता है। नौवीं से बारहवीं के लिए टी ए टी कंपलसरी नहीं है। आप बी एड के बेस पर या बी एस सी के बेस पर या जो भी है, मतलब बी एड होना चाहिए, बी एस सी बी एड हो, बी कॉम बी एड हो या फिर बी ए बी एड हो, आपका जो है ये इसके लिए ज़रूरी है, ठीक है। आगे देखिए आप, जर आपण बी एड असाल आणि टी ए टी एक सी टेट एक असाल तर पहिलीचे पाचला पात्र नाही। तो देखिए ब्रिज कोर्स वाला मामला यहाँ पर अगर आपका बी एड है और अगर आप टी ए टी या सी टेट का पेपर एक पास है तो अनफॉर्चुनेटली जो है आपका सिलेक्शन यहाँ पर नहीं होगा, क्योंकि बी एड वाले जो है पहली से पाँचवीं के लिए एलिजिबल नहीं है। हमने ये चीज़ आपको पहले भी कई बार बता दी है। जर आपण B Ed plus paper two C TET two अस, पास असाल तर आपण आठवी ते बारावीला पात्र आहे। तो देखिए अगर आपका वैसे भी टी ए टी की ज़रूरत है नहीं, लेकिन अगर आप पास है तो आप जो है पहली से आठवीं और सॉरी आठवीं से बारहवीं के लिए आप यहाँ पर एलिजिबल है। उसके बाद देखेंगे आप आगे, जर आपण D Ed B Ed plus T A T एक दोन सी टेट एक दोन पास असेल तर आपण एक ते बारा वर्गाला पात्र आहे। तो देखिए ये काफ़ी I am P यहाँ पर बताया जा रहा है कि अगर आप डी एड हो, बी एड हो, टी ए टी पेपर एक, टी ए टी पेपर दो या सी टेट पेपर एक, सी टेट पेपर दो पास है तो आप पहली से बारहवीं के लिए जो है एलिजिबल रहेंगे। इस तरीके से यहाँ पर बताया जा रहा है। तो मतलब काफ़ी बड़ी बात है, क्योंकि देखिए, क्योंकि जितने ज़्यादा आपका, मैं बता रहा हूँ, जितना ज़्यादा आपके पास क्वालिफिकेशन, आपके चांसेस जो है उतने ज़्यादा बढ़ते जाएंगे। यहाँ पर अगर आप सिर्फ पेपर टू पास है और बी एड है तो आपको सिर्फ छः से आठ के लिए चांस मिलेगा, लेकिन यहाँ पर जो है पहले से बारहवीं के लिए तक आपको चांस मिल रहा है, क्योंकि आपका बी एड है प्लस आपके पेपर दोनों पास है और एम ए बी एड है, एम एस सी बी एड है, जो भी है, तो आपको पहले से बारहवीं तक के लिए जो है चांसेस मिलेंगे। वो सारी चीज़ें जो है सिस्टम एक बार ओपन हो जाने के बाद में आपको अपने आप जो है समझ में आने लगेंगी। याचा असा अर्थ असा की ज्याचे शिक्षण जास्त त्याला, त्याला जास्त preference येतील। तो देखिए साफ साफ बातें मैं आपको बता रहा हूँ कि जिसका जितना एजुकेशन ज़्यादा, जिसका जितना क्वालिफिकेशन ज़्यादा, उसको उतने चांसेस जो है यहाँ पर मिलने वाले हैं। कि एग्जाम्पल के तौर पे यहाँ पर बताया जा रहा है की जर मी व्ही जे एन टी कास्टच्या आहे, मला टी ए टीमध्ये एक मार्क आहे, ये एक्झाम्पल के तौर पर आहे, आणि D Ed T A T एक दोन पास असेल, माझा विषय सोशल सायन्स असेल, माझा मित्र पण व्ही जे एन टी आहे, त्याला एकशे वीस मार्क असेल आणि डी एड plus T A T one plus two आहे आणि विषय सोशल सायन्स असेल तर दोघांना पण सारखेच preference येतील, पण मार्कनुसार मेरिटमध्ये एकशे वीसला नोकरीला लागेल। तो देखिए आखिरी आखिरी बात जो है यहाँ पर मैं आपको एकदम आराम से समझा देता हूँ कि अगर आप एक ही कास्ट से, मतलब आप एक ही कास्ट से ताल्लुक़ रखते हैं, जैसा वी जे एन टी या ओ बी सी, तो ओ बी सी में 120 नंबर वाले को जितने preference मिलेंगे ठीक उतने preference जो है वो 60 नंबर वाले को भी मिलेंगे, अगर क्वालिफिकेशन सेम है ना। अगर पहले से बारहवीं के लिए आप पात्र हैं, पहले से आठवीं के लिए पात्र हो, तो आप दोनों को सेम सेम जो है preference मिलेंगे। वो ओबीसी के category वाले हो, वी जे एन टी के हो, एस सी के हो, एस टी के हो, क्योंकि सबको जो है सेम preference दिए जाएंगे, लेकिन मेरिट लिस्ट के हिसाब से जो है उनका वहाँ पर सिलेक्शन होगा। अगर एक नंबर और 120 नंबर का यहाँ पर एग्जांपल इसलिए दिया गया है कि एक नंबर वाले का सिलेक्शन नहीं होगा, 120 नंबर वाले का सिलेक्शन होगा, लेकिन दोनों को जो है preference जो है वो सेम सेम मिलेंगे। तो बड़ी अच्छी बात है जो है इस पीडीएफ में बताई गई थी, आपके सामने लाना ज़रूरी था, क्योंकि अगले कुछ दिनों में मतलब फरवरी के पहले हफ्ते में बताया जा रहा है कि पाँच से दस तारीख तक जो है preference आने शुरू हो जाएंगी। तो उम्मीद कीजिए आपको ज़्यादा से ज़्यादा चांसेस इसमें मिले और इंशाल्लाह आपका जो है सिलेक्शन हो जाए शिक्षक भर्ती में। हम दुआ करते हैं, आप भी हमारे लिए दुआ कीजिए, हमारे चैनल के साथ जुड़े रहिए। अगर आपको वीडियो बेहतर लगे तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर नए हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में किसी बेहतर अपडेट के साथ। अल्लाह हाफिज़।